हलो फ्रैंस कैसे हैं आप बढ़ियां काफी सारे ऐसी शो देखे जाते हैं जब उनकी स्लोट काफी डाउन होती है लेकिन फिर भी वो रनिंग शो चलते रहते हैं ऐसे में जो है चैनल उन्हें काफी जादा मौका देता है या फिर कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं उनका जाता है किसकी ट्यार पी हाई कर सकते हैं तो ऐसे में वो शो में छेड़कानी सुरू कर देते हैं और कहानी को बदलने की कोसिस करते हैं तो ऐसे में कहीं नकई उन्हें नुकसान भुगतना पड़ता है यह काफी बार शो में देखा गया है लेकिन हमें बात कर रहे हूं कर जो है कही ना कही अपनी मुवी को ये अपने प्रोजेक्ट को परमोट करती है उन्हें पता है तेजस्वी परकास की एड दिस टाइम पॉपॉलिटी बहुत जादा है फिर चाहे उनकी मुवी का कोई सौंग ही रिलीज क्यों ना हो तेजस्वी परकास की जैसे मन कस्तूरे क जो है रिलीज हुआ तो एक दिन में ही 1 million जो है उनके view हो गए क्योंकि उनके fans बहुत ज्यादा हो गए है उनकी चुलबुली हरकते fans को बहुत ज्यादा पसंद आती है अब बात आती है बिग बोस जैसे घर में जो है बड़े सितारों को लाया गया है लेकिन जो है कही न कहीं उन सितारों की तो खुदी पोजिशन कम हो यह वो नमबर वन पे नहीं बन पा रहें तो ऐसे में क्या लगता है क्या वो टियार पी निकाल पाएंगे जो फैंस बिग बोस में लड़ाई जगडा देखना चाहते हैं तो वो जल्दी सुरू हो जाएगा क्योंकि राखी सामत भी आने वाली है और जब वो आएगी तो मोस्ली वो तो एक से एक ब्लेम लगाएगी तो मेरे आदिल पे डोरे डाले हो तुम यह कर रहे हो तुम वो कर रहे हो मोस्ली यह सब देखने को अगर मिलेगा तो कहीं न कहीं शो का क्रेज बढ़ जाएगा बाकी तो जो है काफी नहीं नहीं सितारों को लाने की तैयारी चल रही है तो चलिए बताते हैं स्लोट क्या है नागिन की स्लोट जो है 40.51 है में भी इसके ट्यार पी 1.78 पे टच करेगा अब बात आती है आपके बिग बॉस की जिसकी स्लोट है 40.45 तो प्लीज वोच ओन टीवी विद एट तभी आप अपने शो को बड़ा सफर करते हुए देख तकते हैं नहीं तो आपका शो कब टाटा बाय हो जाए कब स्लोट चेंज हो जाए कुछ पता ही नहीं चलेगा बाकी जानकारी के लिए लाइक सबस्क्राइब दोनों बनता है